The search for genetic material में मैंने आपको थ्री एक्सपेरिमेंट्स का रिवीजन कराया है, ठीक है। फिर से मैं एक बार बोल देता हूँ कि जिस भी स्टूडेंट को ज़्यादा प्रॉब्लम है इस टॉपिक में तो मेरा जो वीडियो लेक्चर्स है उसको देखिए, ठीक है। आप जाएंगे प्लेलिस्ट में जब सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। और मैंने इस जो अभी करंट में वीडियो बना रहा हूँ इसके जस्ट पहले मैंने रिवाइज़ भी कराया है, तो वो रिवीजन क्लास जो है उन बच्चों को समझ में आएगा जो एक बार एटलीस्ट इस टॉपिक को पढ़ चुके हैं, ठीक है। अगर नहीं पढ़ा है तो मेरा जो प्रॉपर जो वीडियो लेक्चर्स है चैप्टर वाइज या टॉपिक वाइज वो अगर देखेंगे तो ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल होगा, ठीक है। तो the search for genetic material का हम क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। सबसे पहला जो क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा है वो क्या है, Why did Hershey Chase experiment use radioactive sulfur and radioactive phosphorus in their experiment? ठीक है, ये फर्स्ट क्वेश्चन है। और अभी जस्ट मैंने इस वीडियो के पहले जो वीडियो मैंने बनाया था उसमें लास्ट में जो टॉपिक था वो हर्षे चेज एक्सपेरिमेंट का था। और आपने देखा था कि रेडियो एक्टिव जो सल्फ़र है, रेडियो एक्टिव सल्फ़र जो है ये, अ, वायरस के, बैक्टीरियोफाज एक वायरस है, उस वायरस के प्रोटीन के अंदर जो अमीनो एसिड होते हैं, अमीनो एसिड के अंदर जो सल्फ़र होते हैं उस सल्फ़र को ये रिप्लेस करता है और एक्सपेरिमेंट में हेल्प करता है, ठीक है। और रेडियो एक्टिव फास्फोरस जो है ये कहाँ पे जाता है, ये डीएनए के अंदर जो फास्फोरस है उसको रिप्लेस करता है और एक्सपेरिमेंट में हेल्प करता है, जैसा कि मैंने आपको इस डायग्राम के थ्रू बताया था। इस डायग्राम में आपको बताया था ना मैंने ये, ठीक है। आप देखो यहाँ पे ये आपका है डायग्राम, इसमें आप देखो एस थर्टी फाइव मैंने लिया है। एस थर्टी फाइव कहाँ पे रहता है, ये प्रोटीन के लेयर में होता है, मतलब प्रोटीन के अंदर जो अमीनो एसिड्स है उसमें होता है, और पी थर्टी टू जो है वो डीएनए के अंदर होता है, ठीक है। और ये अच्छे से मैंने बता भी दिया है, तो एक बार लेक्चर्स को देखिएगा तो समझ में आ जाएगा कि ये क्यों यूज़ कर रहे हैं। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो हमको लास्ट में ये नहीं पता चलेगा कि जेनेटिक मटेरियल बायोकेमिकली है क्या, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन हो चुका। Then इसके बाद से हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, Frederick Griffith claim that R strain Streptococcus pneumoniae had been transformed by heat killed S strain bacteria, explain the finding. ठीक है, यहाँ पे जो फर्स्ट एक्सपेरिमेंट है, कौन सा हेडिंग का, जब आप the search for genetic material discuss करते हैं तो वहाँ पे ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल जो हेडिंग है उसमें ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट को डिस्कस किया गया था और वहीं से ये क्वेश्चन लिया गया। यहाँ पे पूछ रहा है क्या, Frederick Griffith claim that R strain Streptococcus had been transform by heat killed S strain bacteria. ठीक है, तो मैंने आपको बताया ही था कि यहाँ पे जब लास्ट स्टेप आप देखते हैं तो यहाँ पे एस स्ट्रेन का जो जेनेटिक मटेरियल होगा, ठीक है, या जो भी मॉलिक्यूल्स होंगे वो यहाँ पे ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं। और ट्रांसफॉर्म होने के बाद, ट्रांसफॉर्म का मतलब है कि इंटर कर जाना, और इंटर करने के बाद जो है उस डीएनए के अकॉर्डिंग जो है बैक्टीरिया बनना स्टार्ट हो जाते हैं। और जब ऐसा होगा तो आर स्ट्रेन वाले भी बैक्टीरिया बनेंगे और एस स्ट्रेन वाले भी बैक्टीरिया बनेंगे। एस स्ट्रेन वाला अगर बनता है तो वो डिजीज़ कॉज करेगा और फिर डेथ हो जाएगी, ठीक है। तो ये लास्ट स्टेप से ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो ऐसे ही आपको प्रिपेयर करना है। हो सकता है कि अलग-अलग स्टेप से क्वेश्चन आ जाएं तो उसके अकॉर्डिंग आपको डिस्कस करना होगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका हो गया। Then इसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन है, in a series of experiment with streptococcus and mice, Frederick Griffith concluded that R strain bacteria had been transformed, explain. ठीक है, जिसको अभी जस्ट मैंने डिस्कस किया है, तो I think इसमें प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए आपको, ठीक है। Then next question, explain the role of S thirty five and P thirty two in the experiment conducted by Hershey Chase experiment. तो ये भी क्वेश्चन अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि अगर आप एस थर्टी फाइव या पी थर्टी टू नहीं लेते हैं तो आप डिस्क्रिमिनेट नहीं कर पाएंगे कि कौन सा Genetic मटेरियल है, क्योंकि एस थर्टी फाइव प्रोटीन में होता है, प्रोटीन के अमीनो एसिड्स में होंगे, और पी थर्टी टू जो है वो Genetic मटेरियल में होंगे, ठीक है। एक बार फिर से दिखा देता हूँ, यहाँ पे जो मैंने अभी प्रीवियस जो आपका वीडियो लेक्चर्स था जिसमें मैंने आपको डिटेल बताया था, उसी वीडियो लेक्चर्स को आप देखेंगे तो ये वाला कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा कि क्यों हम एस थर्टी फाइव और पी थर्टी टू को यूज़ कर रहे हैं। और, और आप देख रहे हैं कि यहाँ पे दो बार क्वेश्चन रिपीट किया है, इसका मतलब ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इसके बाद से नेक्स्ट then हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव मार्क्स का है, ठीक है, मतलब कि ये लॉन्ग क्वेश्चन है। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, answer the following questions based on the Hershey Chase experiments, ठीक है। Name the kind of virus they worked with and why, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पता है बैक्टीरियोफाज यूज़ किया गया है, ठीक है, बैक्टीरियोफाज यूज़ किया गया है और यूज़ करके हमने क्या पता किया, वहाँ पे ये पता किया कि Genetic मटेरियल बायोकेमिकली होता क्या है, ठीक है ना, बायोकेमिकली होता क्या है। अ, फिर से एक बार दिखा देता हूँ, यहाँ इस टॉपिक को डिस्कस करना होगा आपको, ठीक है। Then next आपका है why did they use two types of culture medium to grow virus in, ठीक है। तो यहाँ पे ये बताना है कि हम एस थर्टी फाइव बैक्टीरियोफेज अगर बना रहे हैं, S thirty five containing bacteriophage बना रहे हैं और P thirty two containing bacteriophage बना रहे हैं, तो दोनों को बनाने के लिए हम सेपरेट कल्चर मीडियम लेंगे, ठीक है ना, क्योंकि हमको दोनों को सेपरेटली डिस्कस करना है, सेपरेट मतलब यूज़ करना है, ठीक है ना, एक्सपेरिमेंट में सेपरेटली। जैसे देखो आप यहाँ पे हम एस थर्टी फाइव का यूज़ कर रहे हैं और यहाँ पे हम पी थर्टी टू का यूज़ कर रहे हैं, तो हमको क्या करना होगा, हम एस थर्टी फाइव बैक्टीरियोफेज जो है हम अलग से बनाएंगे, इसको प्रिपेयर करेंगे, और पी थर्टी टू बैक्टीरियोफेज हम अलग से बनाएंगे। और मैंने बताया भी है कि बनाने के लिए क्या करेंगे, हम कल्चर मीडियम का हेल्प लेंगे, बैक्टीरिया का हेल्प लेंगे और then हम उससे बना सकते हैं, ठीक है। Then next आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, what was the need for use the blender and later centrifuge during their experiment. तो आपको मैंने बताया था कि जब इन्फेक्शन हो जाता है, ठीक है, इन्फेक्शन हो जाता है तो क्या करना होता है, ब्लेंडर लगाना होता है जो ब्लेंडिंग करता है, और ये जो बैक्टीरिया के सरफेस पे वायरल की कोट होते हैं, बैक्टीरियोफाज वायरस के जो कोट होते हैं, इनको रिमूव करना होता है, इसलिए हम ब्लेंडिंग प्रोसेस फॉलो करते हैं, ठीक है। उसके बाद से हम सेंट्रीफ्यूज़ करते हैं और सेंट्रीफ्यूज़ करते हैं तो उसमें हम साइज़ और डेंसिटी के बिहाफ पे हम दो लेयर बनाते हैं और उन दो लेयर्स में हम बताते हैं कि किस लेयर के अंदर हमारा रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि सुपरनेटेंट और सेडिमेंट दो पार्ट होंगे, ठीक है। तो इस वाले में देखेंगे तो आपको जो है सुपरनेटेंट में आपको एस थर्टी फाइव मिल जाएगा, क्योंकि एस थर्टी फाइव वायरस में होता है और वायरस जो है बाहर है, तो बाहर जो चीज़ें होंगी, ठीक है, वो उनकी डेंसिटी कम भी है तो वो सुपरनेटेंट में होंगे, और इनकी डेंसिटी ज़्यादा होंगी तो ये सेडिमेंट में प्रेजेंट होंगे, ठीक है। और इसमें एस थर्टी फाइव नहीं मिलेगा और इसी का जस्ट अपोजिट यहाँ पे है। यहाँ पे क्या है कि रेडियो एक्टिव सब्सटेंस जो हैं वो कहाँ पे आपको मिलेंगे, सेल के अंदर मिलेंगे, ठीक है, सुपरनेटेंट में आपको नहीं मिलेंगे। ये सुपरनेटेंट हम कैसे आ, प्रे-, आ, मतलब बनाएंगे, जब हम सेंट्रीफ्यूज मशीन से स्पिनिंग करते हैं ना, इस पूरे सोल्यूशन को हम ले लेते हैं, ठीक है, इसको ले लेंगे और इसको लेंगे और सेंट्रीफ्यूगेशन मशीन में डालकर और उसको हम स्पिनिंग करेंगे, उनको हम रोटेट करेंगे, then density के बिहाफ पे या साइज़ के बिहाफ पे ये सेपरेट हो जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन हो गया। Then इसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन है, describe the Frederick Griffith experiment on Streptococcus pneumoniae, discuss the conclusion he arrived at, ठीक है। तो ये जो एक्सपेरिमेंट है ये फर्स्ट एक्सपेरिमेंट था जिसको मैंने डिस्कस किया था। यहाँ पे आपको बताना क्या था, यहाँ पे बताना ये है कि कुछ ऐसा मटेरियल है जो एस स्ट्रेन से आर स्ट्रेन में जा रहा है, एस स्ट्रेन से आर स्ट्रेन में ट्रांसफॉर्म हो रहा है, और जब ऐसा हो रहा है तो वो जो है इस आर स्ट्रेन के अंदर दो तरह के स्ट्रेन बनाने की एबिलिटी को जनरेट कर रहा है, ठीक है। और that means कि वो एस भी बना, एस स्ट्रेन भी बनाएगा और आर स्ट्रेन भी बनाएगा, ठीक है। और एस स्ट्रेन अगर आ जाता है तो वो डिजीज़ कॉज करेगा, जो कि यहाँ पे डिस्कस है, ठीक है। मेनली ये चीज़ आपको ध्यान देना है। यहाँ पे मैंने बताया भी था कि ये जो आपका पैराग्राफ है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे वही लाइन लिखी है जो आपको जाननी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे फाइनली बताना क्या है कि एस स्ट्रेन का Genetic Material यहाँ पे आ रहा है, ट्रांसफॉर्म हो रहा है और इस, इस आर स्ट्रेन में जो है चेंज कर रहा है, और चेंज क्या कर रहा है, इस आर स्ट्रेन में आर स्ट्रेन के साथ साथ एस स्ट्रेन भी बना रहा है, और एस बनेगा तो माइस की डेथ होगी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका हो गया। Then next question है, describe the experiment which demonstrated the existence of transforming principle, ठीक है। तो ये जो है transforming principle that means Griffith का एक्सपेरिमेंट है, इसका डिमॉन्स्ट्रेशन आपको करना होगा, इसको डिस्क्राइब करना होगा, ठीक है। मतलब कि ये फुल क्वेश्चन है तो डायग्राम और विथ थ्योरी आपको साथ में देना होगा। Then next question आपका क्या है, how does the biochemical nature of this transforming principle determined by the Avery MacLeod और मैकार्टे। तो ये सेकेंड एक्सपेरिमेंट है जिसको हम क्या बोलते हैं, biochemical characterization of transforming principle, ठीक है। ये आपका टॉपिक होगा और ये मैंने कंप्लीट डिस्कस किया है, इसके जस्ट पहले वाले वीडियो लेक्चर्स को आप अच्छे से देखिएगा, ठीक है, तो वहाँ पर डिस्कस कर दिया है। Then इसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन है, how did Alfred Hershey Chase conclusively establish that DNA is a genetic material. तो ये तो मेनी टाइम्स मैंने डिस्कस कर लिया, ठीक है, और वीडियो लेक्चर्स को आप देख लीजिएगा तो ये हो जाएगा आपका। Then next है, how did Griffith prove transforming principle in genetics, ठीक है, तो फिर से वही क्वेश्चन है। Then next question, explain the experiment perform by the Griffith on Streptococcus pneumoniae, ठीक है, what did concluded from this experiment, तो ये भी आपको पता है, ठीक है। Name the three scientist who followed up Griffith experiments, मतलब कि ये सेकेंड एक्सपेरिमेंट की बात कर रहा है, ठीक है, मतलब कि यहाँ पे आपको बताना होगा कि जो साइंटिस्ट फॉलो किए थे ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट को वो कौन थे, एवरी थे, मैकलियोड थे और मैकार्टे थे, ठीक है। और इस एक्सपेरिमेंट का नेम एनसीईआरटी में क्या मेंशन है, biochemical characterization of transforming principle, ठीक है, तो ये आपका हो गया, ठीक है। Then next question है, what did they conclude and how, तो ये भी मैंने बता दिया आपको। Then next question 163, how did Hershey Chase prove the DNA is a hereditary material, तो ये तो मैंने कई बार डिस्कस कर लिया। आपने एक चीज़ यहाँ पे ध्यान दिया होगा कि जो लॉन्ग क्वेश्चंस होते हैं, लॉन्ग टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, वो इस टॉपिक से आते हैं। The search for genetic material में जो ग्रिफिथ का एक्सपेरिमेंट है या एवरी मैकलियोड मैकार्टे एक्सपेरिमेंट है जिसको आप biochemical characterization of transforming principle बोलते हैं, या हर्षे चेज एक्सपेरिमेंट, ठीक है, इनसे लॉन्ग क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। शॉर्ट और वेरी शॉर्ट की फ्रीक्वेंसी कंपेरेटिवली लेस है, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से प्रिपेयर करेंगे, जो भी लेक्चर्स मैं आपको दे रहा हूँ ये रिवाइज वाले, इसको आप अच्छे से तैयार करिए, क्योंकि इसके बाद फिर आपको मौका नहीं मिलेगा, और आप ऐसे इसको प्रिपेयर करिए कि ये नीट में भी आपका यूज़ हो जाए, ठीक है। तो।